Hello everyone and specially the curious people इस series में हम discuss करेंगे उन physics के misconceptions की जो science के बच्चों को हो जाती है तो इस वीडियो में हम बात करेंगे टैंसर्स की जनरली लोग बोलते हैं टैंसर्स वेक्टर और स्केलर की बीश का कुछ है अपर बीश में क्या होता है या फिर ऐसा स्केलर जिसकी direction हो अपर सालो तो वेक्टर नहीं हो जाएगा तुम्हों को बता दूँ टैंसर इन दोनों का बाप है तो पहले बात करते हैं स्केलर सब वेक्टर की तो जैसे अपना स्केलर हुआ 5 kg या 50 kg या फिर अपने वेक्टर हुए जिसे वेक्टर होता है तो स्केलर को एक नंबर से रिप्रेजेंट किया सकता है और वेक्टर को एक रो से तो एक बात नोट कर लो कि यूणिवर्स के स्पेस डाइमेंशन से इसका कोई मतलब नहीं है अगर आप 5D यूणिवर्स में पी राते हो तब भी स्केलर 0-order ही रहएगा और वेक्टर 1-order ही रहगा बस थोड़ा गंबा हो जाएगा तो हम बाद करेंगे Tensors की Tensors in-cut generalized case है अब जैसे Scalar 0-order matrix है तो यह 0-order tensor हुआ और वेक्टर 1-order matrix है तो यह 1-order tensor हुआ और जैसे Stress tensor तो यह जो है second order tensor हुआ तो यह tensor का basic था इससे जाननेगी जरवत भी नहीं पड़ीगे अगर आप engineering करना साथ है और आप BST करेंगे तो इससे जाननी जाएंगे आप अपने आपी So thank you everyone and stay curious झाल